बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam alaikum my YouTube family. आज मैं आप सबके साथ परफेक्ट पाव बनाने की recipe शेयर करने जा रही हूँ, बिल्कुल बेकरी जैसा। इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव या फिर कोई भी केमिकल यूज़ नहीं करने वाले हैं। और जब आप घर में बिना किसी केमिकल को यूज़ किए बिल्कुल हाइजीन तरीके से इतना बेहतरीन पाव बना सकते हैं तो बाहर से पाव लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत ही नहीं है। और इसे हम बनाएंगे पतीले में। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम ले लेंगे एक कप या फिर आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच चीनी, दो टेबल स्पून। इसमें जाएगा डेढ़ छोटे चम्मच Dry yeast. इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो ये हल्का गर्म पानी है, आपको नहीं तो बहुत ज़्यादा गर्म पानी लेना है, नहीं तो बिल्कुल ठंडा लेना है। पानी इतना गर्म होना चाहिए कि आपकी जो फिंगर है वो बर्दाश्त कर सके। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे हम पानी डाल के और हम इसे पाँच मिनट के लिए या दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे। और दूसरी तरफ हम बोल में ले लेंगे मैदा। तो यहाँ पर मैंने ये हाफ़ के जी मैदा लिया है, फाइव हंड्रेड ग्राम्स। और कप में मेजर करें तो ये फोर कप है। मेरा जो कप है वो टू फिफ्टी एम एल का है, तो उस कप से ये फोर कप हो रहा है। और मैदे को आपको इस तरह से छान के लेना है, डायरेक्ट यूज़ नहीं करना है। उसे हम पहले स्ट्रेन करेंगे अच्छे से। तो यहाँ पर चार कप जो मैदा है वो पूरा मैं स्ट्रेन कर रही हूँ एक बड़े से बोल में। और आपको जो बोल है वो भी थोड़ा बड़ा लेना है। अगर आप 250 ग्राम मैदे का बनाना चाहते हैं, हाँ मतलब एक पाव का, तो आप क्वांटिटी जो है Sugar और ईस्ट की वो हाफ़ कर सकते हैं। इसमें हम एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे नमक और दो टेबल स्पून ऐड कर देंगे refined oil. आप इसकी जगह butter भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर ये देखिए दस मिनट बाद जो ईस्ट है वो एक्टिवेट हो गया। इस तरह से इसके ऊपर झाग बन गई है। अगर आपका ईस्ट इस तरह से एक्टिवेट ना हो, उसमें झाग ना बने, तो उसे आप आगे यूज़ ना करें, उसे फेंक दें। इसका मतलब है जो ईस्ट है वो डेड हो गई है। तो आपकी जो सारी मेहनत है, सारे इंग्रेडिएंट है वो ख़राब हो जाएंगे अगर आप इस उसे ऐसे ही यूज़ कर लेंगे तो। तो जब तक आपके ईस्ट में इस तरह से झाग ना बने आप उसे आगे यूज़ ना करें, उसे फेंक दें। आप दोबारा से ईस्ट को एक्टिवेट करें हल्के गर्म पानी में, उसके बाद आप इसे यूज़ करें। तो यहाँ पर मैंने सारा मिक्सचर इसमें डाल दिया है और अब हम इसे हल्के गर्म पानी से, बिल्कुल ल्यूक Warm water से इसका जो डो है वो लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने हल्का गर्म पानी ले लिया है, इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे। और इसका जो डो है वो हमें थोड़ा सा चिपचिपा लगाना है, थोड़ा स्टिकी होना चाहिए डो। ये देखिए इस तरह से हाथ में चिपकना चाहिए। अभी आपको ये बहुत ज़्यादा स्टिकी लगेगा, गीला लगेगा, लेकिन डरने की कोई बात नहीं है। जैसे जैसे हम इसे नीट करेंगे ये बिल्कुल स्मूथ और चिकना हो जाएगा, हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो इस तरह से आपको स्ट्रेच एंड फोल्ड मेथड से इसे कम से कम दस मिनट के लिए नीट करना है। ये देखिए आपको इसे खींचना है, वापस लाना है।
तो आपको टाइम देखकर 10 से 12 मिनट के लिए इसे नीट करना है इस तरह से। ये देखिए, खींच कर आपको इसे वापस लाना है। धीरे धीरे ये बिल्कुल स्मूथ होता जाएगा। अगर आपको लगे कि ज़्यादा चिपक रहा है, ये बिल्कुल स्मूथ इस तरह से चिकना नहीं हो रहा, तो आप इसमें एक दो चम्मच मैदा जो है वो छिड़क सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसे 12 मिनट के लिए नीट किया है इस तरह से और ये बिल्कुल भी स्मूथ हो गया। आप देख सकते हैं कि पहले ये कितना चिपक रहा था हाथ पे और सरफेस पे, नहीं तो ये हाथ पे चिपक रहा है, नहीं तो सरफेस पे चिपक रहा है। बिल्कुल चिकना डो यहाँ पे रेडी हो गया है। अब हम वापस से वही बोल लेंगे, उसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून ऑयल और उसे अच्छे से पूरे बोल में लगा देंगे, जिससे कि जो हमारा डो है वो राइज़ होने के बाद इसमें चिपके ना, इजीली निकल आए। और इसे हम क्लीन रैप से या फिर किसी भी चीज़ से कवर करके प्लेट से भी कवर कर सकते हैं। किसी गर्म जगह पर रखेंगे डेढ़ से दो घंटे के लिए, या फिर जब तक ये अपने साइज़ में डबल नहीं हो जाता। और यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर एल्यूमिनियम का केक टिन ले लिया है, ये सेवन इंटू नाइन इंच का है। इसी में हम आज पाव को बनाने वाले हैं। आप कोई सा भी ले सकते हैं। अगर आपके पास स्क्वायर नहीं है तो आप गोल में भी बना सकते हैं। बस आपके जो बन है वो स्क्वायर नहीं बनेंगे, वो थोड़े राउंड बनेंगे। और इसे हम ग्रीस करके इसमें अच्छे से मैदा डस्ट कर देंगे और जो एक्सेस मैदा है उसे हम निकाल देंगे। तो यहाँ पर ये टिन भी रेडी है, साइड में रखते हैं। और यहाँ पर ये देखिए जो डो है वो अपने साइज़ में डबल हो चुका है। डेढ़ से दो घंटा लगा इसे, मैंने इसे गर्म जगह पे रख दिया था। वैसे अभी काफ़ी गर्मी है तो ये आसानी से राइज़ हो जाता है। तो इसे पंच मार के इसका जितना भी एयर है हम उसे निकाल देंगे। हल्का सा दो मिनट के लिए नीट कर लेंगे हम इसे फिर से, जिससे कि इसके अंदर का जितना भी एयर है वो निकल जाए। तो ये देखिए मैंने इसे दो मिनट के लिए नीट कर लिया है। अब हम इसे डिवाइड करेंगे तो आपको जितने भी बंस बनाने हैं या फिर जितने बड़े बनाने हैं आप उतने बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर बारह बनाए थे। तो पहले इस तरह से हाफ़ करेंगे, फिर इसे चार पार्ट में डिवाइड करेंगे। इसके बाद हम इसे इस तरह से डिवाइड कर लेंगे। तो अभी यहाँ पर आपको आठ दिख रहा होगा, लेकिन मैंने इसे बाद में थोड़ा छोटा कर दिया था क्योंकि ये बहुत बड़े बड़े हो रहे थे, तो मैंने छोटा छोटा करके इसे ट्वेल्व बनाया है, बिल्कुल परफेक्ट साइज़ था वो। तो इस तरह से आपको इसका बॉल बनाना है, नीचे की तरफ इसे खींचते हुए स्मूथ सा बॉल आप बना लें। ये देखिए नीचे में आप इसे इस तरह से प्रेस कर दें। तो इसी तरह से हम सारे बॉल्स बना करके उसे टिन में अरेंज करते जाएंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पर आपको अरेंज करना है क्योंकि अभी फिर से ये राइज़ होंगे तो इनको जगह चाहिए थोड़ा फूलने के लिए। तो आपको ये देखिए मैंने जैसे रखा है पूरे बारह के बारह जो बॉल्स है वो मैंने रख दिए हैं। थोड़ा थोड़ा मैंने स्पेस रखा है बीच में, आप देख सकते हैं, ताकि ये जब अभी राइज़ हो दोबारा तो इनको जगह मिले। तो फिर से हम इसे रखेंगे दोबारा राइज़ होने के लिए कम से कम एक घंटे के लिए, जब तक ये फिर से अपने साइज़ में डबल नहीं हो जाते। तो क्लीन रैप से हम इसे इस तरह से कवर करके छोड़ देंगे या फिर आप किसी और चीज़ से भी इसे कवर कर सकते हैं। तो इसे रख देते हैं हम साइड में किसी गर्म जगह पर।
तो ये देखिए यहाँ पर जो पाव है वो अपने साइज़ में बिल्कुल डबल हो गए हैं, डबल से भी ज़्यादा हो गए हैं, अच्छे से ये फूल गए हैं। तो अब हम इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा मिल्क वॉश। यहाँ पर मैंने दूध में थोड़ी सी चीनी भी मिला लिया है, इससे इसके ऊपर बहुत ही अच्छा सा ब्राउन कलर आता है। तो बिल्कुल हल्के हाथों से आपको इसके ऊपर अप्लाई करना है, बिल्कुल भी ज़ोर नहीं देना है, बस हल्का हल्का सा आप इसके ऊपर ब्रश कर दें। और मिल्क वॉश करने से पहले मैंने पतीले को प्रीहीट होने के लिए रख दिया है 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। मीडियम टू हाई के बीच में आप उसे प्रीहीट कर लें, क्योंकि बड़ा बर्तन है तो उसे टाइम लगता है प्रीहीट होने में। मैंने यहाँ पर एक छोटा सा जो प्लेट है वो रख दिया है, इसके ऊपर हम इसे रखेंगे और इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए बेक करेंगे मीडियम फ्लेम पर। अगर आप पतीले को एल्यूमिनियम के प्लेट से कवर करेंगे ऊपर से तो उसकी हीट से भी इसके ऊपर अच्छा सा कलर आ जाता है पाव के ऊपर। तो ये देखिए यहाँ पर टोटल 20 मिनट हुआ है और पाव के ऊपर बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है, अच्छे से ये बेक हो गया है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो पाव है वो अभी काफ़ी गर्म है और इसके ऊपर का जो सरफेस है वो काफ़ी हार्ड है। तो अभी हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे बटर। इसके बाद हम इसे किसी बिल्कुल हल्के गीले मसलन क्लोथ से कवर करके छोड़ देंगे। कम से कम 10 मिनट के लिए आप इसे अभी छोड़ दें। अभी आपको पूरा ठंडा इसे नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट के लिए हम इसे कवर करके छोड़ देते हैं। कपड़ा आपको बिल्कुल हल्का गीला कर लेना है, थोड़ा सा पानी का छींटा दे देना है उसके ऊपर और इसे हम 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए 10 मिनट हो गया है और अब हम इसे इसमें से निकाल लेंगे। अभी भी ये गर्म है। अगर आप इसे पूरा इसी में छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए ना, तो ये जो पाव है ये नीचे से बिल्कुल सौगी हो जाते हैं, गरम गरम वो नीचे में बिल्कुल पसीज जाता है, तो बिल्कुल सौगी सा हो जाता है। इसलिए आपको इसे जब ये हल्का सा गर्म हो जाए, आप इसे टच कर पाएँ 10 मिनट बाद, तो आप इसे निकाल लें। और फिर से हम इसे उसी गीले कपड़े से कवर करके छोड़ देंगे जब तक कि ये पूरा ठंडा नहीं हो जाता। तो यहाँ पर पाव पूरा ठंडा हो गया है और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सॉफ्ट सा हो गया है। ये देखिए, जब घर पे इतने परफेक्ट बिल्कुल बेकरी जैसे पाव बन सकते हैं तो बाहर से लाने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। आपने देखा, ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है, बिल्कुल ये ऊपर उठ के आ जा रहा है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपके कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।